सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल बटन को ताकि आप मेरी आने वाली वीडियो देख सकें।
हेलो फ्रेंड्स, मैं अभिजीत। आज की वीडियो में मैं आपको Oleander यानी kaner के प्लांट को cutting से ग्रो करने का प्रोसेस बताने वाला हूं। तो ये जो आप सामने एक kaner का प्लांट देख रहे हैं, ये मैरून रंग के kaner हैं। इसी तरह इनकी बहुत सारी वैरायटी होती है, आप किसी को भी cutting से ग्रो कर सकते हैं। तो अभी नवंबर का मंथ चल रहा है और आप अक्टूबर से लेके दिसंबर तक बहुत आसानी से cutting को ग्रो कर सकते हैं, क्योंकि winter जो सीज़न होता है उसमें cuttings लगाना बहुत आसान होता है। तो मैंने कुछ आठ से दस इंच लंबी ब्रांचेस ले रखी है और मैंने लगभग चार से पाँच दिन पहले इन cuttings को पानी में रखा था। तो पानी में भी इनकी रूट्स आ जाती है जब आप इनको winter में ग्रो करते हैं। यही आप समर में अगर इनको ग्रो करते हैं तो ग्रो होना मुश्किल होता, लेकिन अभी आप इनको किसी भी तरह लगाएं बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। देखिए यहाँ पे आपको वाइट वाइट रूट्स दिख रही होंगी। तो मैंने इनकी मल्टी ब्रांचेस वाली cutting ली, आप सिंपल सी, सीधी ब्रांच वाली भी cutting ले सकते हैं। मल्टी ब्रांच लेने से आपको एक ट्री का लुक मिलता है, इसीलिए मैंने मल्टी ब्रांचेस लिए। ऊपर से तीन हो चार हो, कुछ ब्रांचेस इस तरह की हों तो आप ले सकते हैं। तो कोई भी cutting हो बहुत आसानी से इस मौसम में ग्रो हो जाती है। तो चलिए अब इनके लिए हम सॉइल मिक्स की बात कर लेते हैं कि हमें सॉइल मिक्स कैसा लेना है। तो सॉइल मिक्स में हमें थर्टी परसेंट गोबर की खाद, फिफ्टी परसेंट सॉइल और ट्वेंटी परसेंट सैंड वाला सॉइल मिक्स लेना है। इस तरह की सॉइल मिक्स में हमारी जो cutting है या कोई भी प्लांट है वो बहुत अच्छे से ग्रो करता है। तो इसी तरह मैं सॉइल मिक्स तैयार करता हूँ। तो चलिए अब इनकी हम cutting को लगाते हैं। जो हमने तीन cutting ली है उनको हम एक साथ लगा रहे हैं। आपके पास ढेर सारे गमले हों तो आप एक ही साथ अलग-अलग गमलों में लगाइए। मेरे पास गमलों की कमी है, इसीलिए मैं तीन ब्रांचेस को एक साथ लगा के ग्रो करके दिखा रहा हूँ। तो cutting को आपको मिट्टी के अंदर आधा रखना है और आधा बाहर रखना है। इस तरह से हमारी cutting बहुत अच्छे से ग्रो कर जाती है। तो देखिए मैंने एक cutting लगा दी, इसी तरह मैं सारी cuttings को मिट्टी के अंदर लगा दूंगा। तो कुछ इस तरह से आपको लगाना है ताकि जितनी भी ब्रांचेस हैं वो अच्छे से मिट्टी के अंदर कवर हो जाएं। आपको ध्यान रखना है, एक बार आपने cutting को मिट्टी के अंदर जब लगा दिया तो बार-बार आपको इसको हर रोज़ चेक नहीं करना है, निकाल के नहीं देखना है, ना हिलाना है, क्योंकि हिलाने से जो इनकी रूट्स डेवलप हो रही होती हैं वो डिस्टर्ब होती हैं और प्लांट ख़राब होने लगता है। तो इसीलिए आप एक बार cutting को लगा दीजिए, इनको खुली जगह पे धूप में रखिएगा, क्योंकि इस टाइम winter का मौसम है। winter में इनको कोई दिक्कत नहीं है, आप इनको बिल्कुल खुली जगह में रखिए, धूप में रखिए, आपकी सारी cutting बहुत अच्छे से ग्रो करेगी। आपको ना किसी पॉलीथीन से कवर करना है, ना ही कहीं शेड में रखना है। तो हमने सारी cuttings लगा दी है। अब हमें इसमें अच्छे से पानी देना है ताकि पहली बार जब हम पानी दें इनके बॉटम तक पानी अच्छे से पहुंच जाए। तो ढेर सारा पानी आप इनको दे दीजिए ताकि इनका जो बॉटम का होल है वहाँ से पानी अच्छे से निकल जाए। तो हमने पॉट में अच्छे से पानी दे दिया है और इसके ड्रेनेज होल से जो एक्स्ट्रा वाटर था वो निकल चुका है। तो अब हम इस कटिंग को डायरेक्ट सनलाइट वाली जगह पे, खुली जगह में रखेंगे। तो देखिए कुछ दिन पहले मैंने जो कुछ cuttings लगाई थी दूसरे पॉट में, तो वो देखिए बहुत अच्छे से ग्रो कर चुकी हैं। तो इसमें भी मैंने तीन ब्रांचेस लगाई थी और तीनों की ग्रोथ आप देख सकते हैं, cuttings बहुत अच्छे से ग्रो हो चुकी हैं। तो आप भी अपने घर में बहुत आसानी से कटिंग लगा सकते हैं। ये जो cuttings ग्रो हुई हैं, जो कि अच्छे से ग्रोथ कर रही हैं, इनको लगभग डेढ़ महीने हुए हैं और देखिए डेढ़ महीने के अंदर हमारा जो कटिंग है अच्छे से ग्रो हो गया है। तो winter का मौसम कटिंग लगाने के लिए बहुत ही बेस्ट होता है। तो ये वीडियो आशा करता हूँ आपको बहुत ही हेल्पफुल रही होगी। तो वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, take care and bye bye.